दोस्तों, कुएं का पानी सभी फसलों को एक समान मिलता है, लेकिन फिर भी करेला कड़वा, बेर मीठा और इमली खट्टी होती है। ये दोष पानी का नहीं बीज का है। इसी तरह भगवान भी सबके लिए एक ही है, लेकिन दोष कर्मों का होता है। इसलिए कभी यह मत कहना कि भगवान ने मेरे साथ ऐसा या वैसा कर दिया। आपके किए गए कर्मों का ही आपको फल मिलता है। और दोस्तों, खुद का सम्मान अगर चाहते हो तो औरों का भी मान रखो, क्योंकि कहने को अगर जीभ मिली है तो सुनने को भी कान रखो। अर्थात यदि आप किसी दूसरे व्यक्ति से सम्मान चाहते हो खुद के लिए, तो पहले उसका सम्मान करो, वो ऐसा देखकर आपका सम्मान स्वयं करेगा। क्योंकि हम सब जानते हैं जिसके मन का भाव अच्छा होता है उसका हर काम अच्छा होता है। और दोस्तों, खुशियां पैसों पर निर्भर नहीं करती, खुशियां निर्भर करती है परिस्थितियों पर। जैसे एक बच्चा गुब्बारा खरीद कर खुश था तो दूसरा उसे देखकर। और जीवन में किसी की प्रशंसा चाहे जितनी मर्जी करो, परंतु अपमान बहुत सोच समझ कर करना, क्योंकि अपमान वो ऋण है जो हर कोई मौका मिलने पर ब्याज सहित चुकाता जरूर है। और दोस्तों, शाखें अगर रही तो पत्ते भी आएंगे, दिन अगर बुरे हैं तो अच्छे भी आएंगे। और जिंदगी की रेस में जब लोग आपको दौड़कर नहीं हरा पाते, फिर वो लोग आपको तोड़कर हराने की कोशिश करते हैं। और आप अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए आगे बढ़ते रहो, क्योंकि सफलता एक दिन में नहीं मिलेगी, लेकिन एक दिन जरूर मिलेगी। और गिरे हुए पत्ते सबसे अच्छा उदाहरण है ये बताने के लिए कि बोझ बन जाओगे तो आपको आपके अपने भी गिरा देंगे। और गुरूर में हो तो इंसान को इंसान नहीं दिखता, जैसे छत पर चढ़ जाओ तो अपना ही मकान नहीं दिखता। और दोस्तों, दूसरों के आगे झुको बस उतना ही जितना सही हो, बेवजह झुकना सामने वाले के अहंकार को बढ़ावा देता है। और कितनी सही बात है कि छाता और दिमाग तभी काम करते हैं जब वो खुले हों, बंद हो तो दोनों ही बोझ लगते हैं। और दोस्तों, अपने हालात वो ना रखे जो आपके हौसलों को बदल दे, बल्कि अपना हौसला वो रखे जो आपके हालातों को बदल दे। और किस उम्र तक कमाया जाए, किस उम्र तक पढ़ा जाए, ये शौक नहीं हालात तय करते हैं। और दोस्त, नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया आपको आपके दिखावे से जानती है। और दिखावा कितना भी अच्छा हो, भगवान आपको आपकी नीयत से जानता है। और साझेदारी करो तो किसी के दर्द की करो, क्योंकि खुशियों के तो दावेदार बहुत हैं। और मैंने ऐसे भी गरीब देखे हैं जिनके पास दौलत के सिवा कुछ भी नहीं। और दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है कि कैलेंडर हमेशा तारीख को बदलता है, पर एक दिन ऐसी तारीख भी आती है जो कैलेंडर को ही बदल देती है। इसलिए सब्र रखें, वक्त हर किसी का आता है, बस मेहनत करते रहिए। और मुसीबतें ही सिखाती है इंसान को जिंदगी जीने का हुनर। कामयाबी का मिलना कोई इत्तेफाक नहीं होता। और दोस्तों, मेरा यकीन करिए, उम्मीद खोना हाथ पांव खोने से कहीं अधिक बुरा है। और जो इंसान हर वक्त सबकी खुशी चाहता है, सबके बारे में अच्छा सोचता है, सबकी कद्र करता है, वो इंसान जिंदगी में हमेशा अकेला रह जाता है। बात कड़वी है परंतु सत्य है। और भिक्षा पात्र तो भरा जा सकता है, परंतु इच्छा पात्र कभी भरा नहीं जा सकता। और आज के लोगों को समझना मुश्किल है क्योंकि लोग होशियार नहीं बल्कि शातिर हो गए हैं। और किसी का दिल दुखाने के बाद बेहतर होगा कि तुम अपनी बारी का इंतजार करो। और यूं असर डाला है मतलब परस्ती ने दुनिया पर कि हाल भी पूछो तो लोग समझते हैं कोई काम होगा। और दोस्तों, अपनी टांगों का इस्तेमाल आगे बढ़ने के लिए करो, दूसरों के मामले में अड़ाने के लिए नहीं। और अंत में बस इतना कहना चाहता हूं कि रिश्तों को जेबों में नहीं दिल में रखिए, क्योंकि वक्त से शातिर कोई जेब कतरा नहीं होता। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताना और वीडियो को लाइक जरूर करना और शेयर भी। तो मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए motivational mantra साइनिंग ऑफ।